हेलो दोस्तों, ca foundation के सारे स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही खास वीडियो बना रहा हूँ। और दोस्तों ये वीडियो बिल्कुल दिल से है, मेरा पूरा अनुभव इसमें है। और मुझे पता है कि अब जैसे एग्जाम नजदीक आ रही है, दिन बहुत फास्ट निकल रहा है, बहुत बच्चों को बहुत सारे डाउट है और बिजनेस लॉ इस सब्जेक्ट में ऐसा नहीं आ रहा है कि चलो सर डन, आता विषय संपला, हाँ चैप्टर झाला, ये चैप्टर हुआ है खत्म, नहीं तो वो कैसे गेन करें। अ, पिछले जो बच्चों ने एग्जाम दिए थे, जो बच्चे लॉ की वजह से फेल हुए, वो अलग ही आपको एक फोबिया पास करते रहे, लॉ तो खूब अवघड है, मार्कस भेटत नहीं, मैं बोलता हूँ मार्क्स ही नहीं मिलते, ऐसा आपको नेगेटिव मैसेज पास ऑन करते हैं। तो जो बच्चा पहला अटेम्प्ट दे रहा है या जो गलती से फेल हो चुका है यार, वो भी बच्चा देख रहा है, तो क्या ऐसा रीजन है कि हम लॉ को सिंपल बनाए? दुनिया कहती है राइटिंग प्रैक्टिस करो, लिख लिख के करो। अरे लिख लिख के करने में टाइम तो होना चाहिए। यहाँ पे मैथ्स हमको पढ़ना है, अकाउंट्स पढ़ना है, इको पढ़ना है, समंदर है, सिलेबस इतना साल है, लिख लिखने में पढ़ के पढ़ने अगर जाएंगे तो वो कितने हद तक सही है और कैसे उसको डन करें। मतलब कोई ऐसे पर्टिकुलर चैप्टर है सर जहां पे हम उसको लिख के करेंगे, बाकी क्योंकि अब टाइम को भी देखना पड़ेगा, ऐसे तो नहीं कि दिन में हमको 50 घंटे दिए और बाकी भी चीज होती। तो आपकी भावनाओं को मैं समझ रहा हूँ और ये वीडियो इसलिए बहुत खास होने वाला है बेटा, एंड तक देखेगा। और एक रिक्वेस्ट है पूरे इंडिया के बच्चों से, अगर आपने अब तक ऐप डाउनलोड नहीं किया बेटा, प्लीज ऐप डाउनलोड कीजिए। एंड्रॉइड वालों के लिए Amol Kasar AKCA, और जो Iphone यूजर है उनके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है कौन सा ऐप डाउनलोड करना है और कैसे अपने ऐप तक पहुंचना है। ठीक है, सिंपल है, My Coaching app और अपना ORG Code use करो, अपने ऐप पे आ जाओगे आप। भाई और बहनों, अब यहां से लेके आगे की एक एक बात बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। और मैं, मैं एज अ भाई आपसे बात कर रहा हूं, ऐसे समझिए। और इस लेक्चर को देखने के बाद लॉ इस सब्जेक्ट का मैं आपको कह रहा हूं कि बहुत ज्यादा स्ट्रेस आपके सर से उठा के मैं नीचे रखूंगा और आप ये फील करोगे कि सर अब हम थोड़ा फोकस है और इतना गारंटी कि लॉ में 70-80 प्लस जाएंगे। करें शुरू लेक्चर, चलो यहाँ पे ध्यान दो मालिक। लॉ में राइटिंग प्रैक्टिस का जो फंडा है, सबसे पहले तो ये समझो कि जब सर ये हमारे चैप्टर है, टोटल 7 ही चैप्टर है और इनमें से सबसे बड़ा चैप्टर, सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर हम मानते हैं कॉन्ट्रैक्ट को, जो 30 मार्क का आता है, करीब करीब इसके 9 यूनिट है। देखो यहाँ पे डॉट दिख रहे हैं ना, ये सबसे ज्यादा यूनिट है, ये 9 यूनिट्स है। तो आपको पहले तो ना पढ़ लिया आपने, सब चीज कर लिया, लेकिन वो case study based question 50-50 paper बनता है। बहुत बच्चों को केस स्टडी में प्रॉब्लम आती है, लेकिन मेरे हिसाब से वो सबसे इजी होता है। अगर आपने प्रैक्टिस कर लिया तो वो इजीली आपको मार्क्स मिल जाते हैं वहां पे। बहुत ज्यादा कंटेंट खुद से नहीं लिखना है। अच्छा ये तो सर ये बताऊंगा मैं, लेकिन इसके पहले बहुत लंबा लिस्ट है और मैंने आपको ना बेटा ये भी बना के लाया हूं कि क्वेश्चन नंबर 1 में अगर आप किसी कोई बच्चे को लगता है सर मेरे को ना चैप्टर 6 कंपनीज एक्ट एकदम भारी आता है, मतलब मैं श्योर हूं कि 21 में से मेरे को 20 तो मिल जाएंगे, तो ऐसे कौन से क्वेश्चन है जब आप आपके हाथ में पेपर आएगा, टोटल 6 क्वेश्चन है ना, तो आपको क्वेश्चन 1 में जो कंपलसरी है, क्वेश्चन 1 क्या राजा कंपलसरी है, यहाँ पे मैं पहले बता देता हूँ, फिर बाद में और भी कुछ टिप्स ट्रिक्स देने वाला हूँ, लेकिन सुनो। तो क्वेश्चन 1 में चैप्टर 6 कंपनीज एक्ट आने ही वाला है, तो उसके अलावा आप लोगों को जो छह क्वेश्चन है उसमें बचे हुए एक को छोड़ दिया, अब ये जो पांच क्वेश्चन है उसमें से कोई भी चार अटेम्प्ट करने हैं, मतलब सबके सब तो अटेम्प्ट नहीं करने। तो जहां जहां चैप्टर सिक्स है, देखो जैसे कि ये रहा chapter six, question three, question two और बस तीन ही क्वेश्चन होते हैं सर। तो आपको क्वेश्चन वन, टू एंड थ्री ये छोड़ते ही नहीं आएगा, या तो टू एंड थ्री छोड़ते नहीं आएगा, फिर फोर, फाइव और सिक्स में से कोई दो कीजिए। अगर आप चैप्टर सिक्स के भरोसे जा रहे हो और चैप्टर सिक्स करीब करीब बेटा बीस इक्कीस मार्क का आ रहा है, तो आप देखिए यहाँ पे आपको क्वेश्चन टू और थ्री तो करना ही पड़ेगा। इस लेवल का स्ट्रेटेजी किया है, मैं बताने वाला हूँ आगे। सर अगर हमने चैप्टर नंबर फाइव नहीं किया तो क्या होगा, ये देखो क्वेश्चन टू में कंपलसरी चैप्टर फाइव आ रहा है। सर ये पिछले सात पेपर का एनालिसिस बता रहा हूं मैं, पांच मॉक टेस्ट, दो मेन पेपर। तो अगर आप चैप्टर सिक्स करते हो तो आपको एलएलपी अच्छे से करना ही है। अगर ये पूरे बंच में बीस मार्क्स आपको अगर लाने हैं तो पहले इस स्ट्रक्चर को समझो ना, इसका स्क्रीनशॉट खींचो बेटा, तो ऐप पे चले जाओ, मैं तो बोल रहा हूँ। अच्छा हम पढ़ रहे हैं, हमको पेपर पैटर्न नहीं पता, हमको ये नहीं पता कि, और ये ये पूरे पिछले सात आठ पेपर का एनालिसिस है, ऐसे ही तुमको देखने को मिलेगा, यही चैप्टर उस पर्टिकुलर क्वेश्चन में मिलेंगे। कोई बच्चा कहता है सर मैं चैप्टर वन और चैप्टर सेवन नहीं करने वाला है ना, indian regulatory framework और वो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एकदम छोड़ रहा हूं, तो सर आप क्वेश्चन नंबर फोर को छोड़ दीजिए। फिर फिर आपके लिए पांच क्वेश्चन कौन से हो जाते हैं, वन, टू, थ्री, फाइव और सिक्स। ये पहले दिन से अपने को पता होना चाहिए, मतलब ऐसे कुछ तो करो। मैं तो कहता हूं वन और सेवन कीजिए, इस पे पिछले सात अटेम्प्ट के जो पेपर है उस पे वन शॉट वीडियो भी रेडी है। आप देखो क्वेश्चन इजी होते हैं, बट आपको उस हिसाब से प्लान करना पड़ेगा अपनी पढ़ाई को। बट सर इसको छोड़ो, पढ़ाई से पहले तो ये दिक्कत है सर याद नहीं रह रहा, लर्निंग प्रॉब्लम। बेटा ये ट्वेल्थ नहीं है, यहाँ पे वॉल्यूम समंदर है, दो सौ पेजेस का तो सिर्फ एक चैप्टर है तुम्हारा, कौन सा कॉन्ट्रैक्ट, दो सौ से ज्यादा पेजेस। हाँ उसको फिर आ, मेरा बीस चालीस पेजेस वाला कंपनी भी है, है ना, पंद्रह एक पेजेस वाला एलएलपी भी है, दस पेजेस वाला चैप्टर वन भी है, तो वो भी देखो, वो छोटे छोटे चैप्टर है, वहां पे आपका लैंग्वेज स्ट्रांग हो सकता है, वहां पे आप स्कोर कर सकते हो। लेकिन ca foundation में बच्चा स्ट्रेटेजी को नहीं फॉलो करता, वो पागलों जैसा सिर्फ करते रहता है। अरे भाई पढ़ कितना पढ़ेगा, आठ आठ दस दस घंटे पढ़ रहे हो, रिजल्ट नहीं आ रहा है, क्या काम क्यों पढ़ाई थोड़ा। इसलिए आज का लेक्चर लेंथी होगा सर, मैं बहुत चीजें बताऊंगा, लेकिन एक कंक्लूजन पे लेकर आऊंगा आपको कि क्या करना है। लेकिन ये सुनो, दूसरे बोलते सर इंग्लिश का प्रॉब्लम है हमसा। मैंने आपको अपने ऐप में वीडियो भी डाउनलोड किया है, आप स्पेशल वीडियो में देखो कि एक स्टूडेंट है जिसको Law में सैंतालीस या कुछ तो सैंतीस मार्क्स मिले, फेल फेल वाले फेलियर का मैंने पेपर लिया हुआ है, उसका लैंग्वेज, उससे तो आपका लैंग्वेज अच्छा ही रहेगा, उससे आपका प्रेजेंटेशन अच्छा रहेगा, है ना, राइटिंग का स्पीड, इस पे भी बात करूंगा मैं, हैंड राइटिंग प्रॉब्लम, तो ये सारी चीजें ना बेटा, ये आपको बस ओवर थिंकिंग है। इन अगर आपका कंसेप्ट सही है ना तो Law के पेपर में आप बोलोगे, आप मेरे को बोलोगे सर ये तो मैटर करेगा ना, देखो रीडेबल होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप कुछ भी लिख रहे हो समझ में नहीं आ रहा। अच्छा एकदम मोती के दाने जैसा हैंडराइटिंग नहीं निकाल सकते आप दो महीने में, उस पर थोड़ी ना काम करना है। लेकिन अगर आपका हैंडराइटिंग रीडेबल है तो आप इसका टेंशन मत लो। इंग्लिश में आपका ग्रामर चेक नहीं करेंगे। हाँ, आप अपना कंसेप्ट पहुंचा पा रहे हो अपने लैंग्वेज में, ठीक है भाई, एज इट इज मॉड्यूल का रट्टा नहीं चाहिए और होगा भी नहीं। अगर आपसे रट्टा नहीं हो रहा बेटा तो आज डिसीजन लीजिए। आप लोग पूरा दिन निकाल रहे हो रट्टा मारने में, और पेपर जब आप क्लास के दो, टेस्ट सीरीज दो, कैसे भी दो, अपने आप को समझो कि आप एग्जाम सेंटर में जाके ओन वर्ड में आंसर लिख रहे हो, तो साला दो महीने हमने क्या किया, रटने में निकाल दिए। तो राजा तू अपने पैटर्न को समझना कि तुझे अल्टीमेटली बेटा क्या हो रहा है, एग्जाम में ओन वर्ड में लिखते आ रहा है, मतलब समझा हुआ लिखते आ रहा है, तो रटने में क्यों टाइम डाल रहा है। तो ये इंग्लिश का ओन वर्ड में मैं कह रहा हूं बेटा कि देखो तुम एकदम सडनली इंग्लिश नहीं, एकदम मास्टर नहीं हो सकते। और मैंने ऐसे बहुत बच्चे देखे हैं, मैं महाराष्ट्र से हूं तो मराठी मीडियम से होते हैं, जो गुजरात से होगा गुजराती मीडियम, जो भी तुम्हारा या जो भी स्टेट से आप बात कर बिलोंग करते हो, वो बेसिक अपने मदर टंग में सीख के आते हैं बच्चे, फिर सीए करने का सोचते हैं और लॉ जैसे सब्जेक्ट में 80-80 मार्क्स लाते हैं। आप उनके, उनको मोटिवेशन लो ना, जो फेल हो रहे हैं उनको देख रहे हो बेटा, क्योंकि ये इट्स ऑल अबाउट कंसेप्ट। मैं कह रहा हूं कि आपको इन चीजों के बारे में ओवर थिंकिंग नहीं करनी है। सबसे पहले तो राइटिंग स्पीड सर ये कैसे इंप्रूव करे, मैं, मेरे को एक बात समझता है, अगर पेपर तुम्हारे बस में है ना, मतलब तुमको पता है कि मेरे को आ रहा है, तो अपने आप पेपर कंप्लीट होता है। लेकिन तुम बस फेंक रहे हो, कुछ का कुछ लिखते जा रहे हो, तो पेपर कंप्लीट ही नहीं होगा। तो राइटिंग प्रैक्टिस है सब्जेक्टिव है। तुम क्या ऐसे टाइमर लगा के बैठोगे, आज तुम्हारे टेंशन नहीं, तुम लिख लो, अरे ए, बेटा जितना तुम्हारा एज है ना अभी, तुम बचपन से लिखते आ रहे हो, तो इतना प्रैक्टिस का इनफ नहीं क्या ढोक लो अभी वापस प्रैक्टिस कर रहे हैं। और मेरे को समझता नहीं तुम्हारा थिंकिंग क्या, बोले सर तो, तो अरे राजा तू जिंदगी के इतने साल तक लिखते ही आ रहा है ना। हाँ अब क्या है तुझे स्ट्रक्चर में ये ओवर थिंकिंग को हटा, मैं ये पॉइंट सब सर मल्टीपल रिवीजन नहीं झाला था, देख भाई पास होने के लिए एक बार भी पढ़ा अच्छे से पढ़ा ना इनफ है। हाँ सर उतना रिटेंशन नहीं होगा तो, तो दूसरी बार आराम से पढ़ ले। मेरे दोस्त का दस रिवीजन हुआ मेरा नहीं हुआ। इन चीजों से बाहर निकलो, पढ़ाई करते वक्त सिर्फ पढ़ाई का टेंशन लो, ये फालतू चीजों को दिमाग में हटाओ। रिवीजन अगर तू पहली बार पूरे कंसंट्रेशन से पढ़ता है, और जो मैं अभी एनालिसिस दे रहा हूं बहुत सारी बातें करूंगा, वो अगर तू सही ढंग से करता है बेटा तो अपने आप एक इनर कॉन्फिडेंस बढ़ता है, डन कर दूंगा सर। तो ये सब चीजें सीनियर का अनुभव गया तेल लेने। सब बच्चे अपने हिसाब से अपनी नाकामयाबी को छिपाने के लिए इंस्टीट्यूट पे ब्लेम करते हैं। तुमको बताएंगे कभी कभी पूरे मार्क्स नहीं देते, मार्क्स कट कर देते हैं, उनके हाथ में होता है, मैनिपुलेशन करते हैं। बेटा अगर तुमको आगे बढ़ना है तो ये जो नेगेटिव बातें बताने वाले तुम्हारे दोस्त, तुम्हारे सीनियर, जब तक तुम एग्जाम नहीं दे रहे हो, खुद का अनुभव नहीं ले रहे हो, बेटा अपने आप पे काम करो, इस पे नहीं बोलना, और सेल्फ डाउट को तो भाई हटाओ। तो ये सारी चीजें अगर आपके मन में है तो इनको साइड में रखने का। और बेटा तुम लोग अलग हो, तुम यूनिक हो, तुम तुम्हारा अटेम्प्ट तुम्हारे हिसाब से दो और तुम्हारा रिजल्ट भी सबसे अलग आएगा और तुम पास हो गए, मैं कह रहा हूं। अच्छा, अब मैं आता हूं थोड़े सिंपल चीजों पे, आप समझिए। तो पहले वो बात अगर आपके मन में होगी तो ये हटाओ। दूसरी बात, जब सीए के पेपर देने जाते हैं ना, तो हमने सुना है question one is compulsory, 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 compulsory. तो बच्चे ने मेरे को एक डाउट पूछा, सर अगर मेरे को क्वेश्चन वन में कुछ भी नहीं आया, एक बता रहा हूँ, और मैंने बाकी मेरे को सब आ रहा था टू थ्री फोर सिक्स, ये पांच, ये क्योंकि सब तो अटेम्प्ट मत करना, क्योंकि एक तो क्या है बेटा कोई भी एक आप छोड़ सकते हो, चार ही अटेम्प्ट करने, मतलब दो से लेके छह तक कोई भी चार अटेम्प्ट करने। तो बोले मैंने क्वेश्चन वन नहीं लिखा लेकिन अस्सी मार्क का पेपर अटेम्प्ट किया सर, तो मेरे को मार्क्स मिलेंगे क्या? यस बेटा, देखो क्वेश्चन वन ऐसे नेगेटिव मार्किंग नहीं तो बच्चा सभी अटेम्प्ट कर, लिख के तो आता है। और Law में सबसे बड़ी बात है कि नेगेटिव मार्किंग तुम लिखो ना, टाइम है तीन घंटा है, लेकिन अगर आपके यहाँ पे कोई क्वेश्चन गलत हुए, कुछ भी हुआ, तो इसका इंपैक्ट बाकी के आंसर्स पे या मार्क्स पे नहीं आता, ये मैं अभी क्लियर कर दूं। इतना क्लियर है? यस और नो? कोई तो पांच क्वेश्चन है, कुछ कुछ स्टूडेंट्स को मैंने ऐसे देखा है पहले अटेम्प्ट में जाते ढोकले जैसा बोलते हैं, अरे इतना बड़ा पेपर है कैसे, अरे राजा इतना बड़ा में से एक क्वेश्चन नहीं करने का, परत परत सांगते बार बार बोल रहा हूँ। कोई भी एक लो, आपको लगता है फोर्थ नहीं तो ये अभी से मेरे को एक पता है कि अगर आप पहला और सातवां चैप्टर छोटा अगर बहुत अच्छे से करते हो तो ये तुम कर लेना, फिर तुमको बाकी लेंदी लग रहा है सर ये वाला ज्यादा लग रहा है कि थ्री चैप्टर थ्री सोगा है, चैप्टर टू कॉन्ट्रैक्ट है, चैप्टर फोर पार्टनरशिप है, इसके क्वेश्चन थोड़े मेरे को ट्रिकी लग रहे हैं, तो फोर और सिक्स कर लेना। ये तुम वहां पे डिसाइड करोगे बेटा, पंद्रह मिनट पहले पेपर मिलता है तो वहां पे डिसीजन बन जाता है अपना। क्वेश्चन वन में सोचना ही नहीं है तुमको, इन टू थ्री फोर फाइव सिक्स में से ये देखो यही आएंगे, यही चैप्टर। अब इस पे भी आऊंगा मैं, लेकिन ये तुमको समझा छह क्वेश्चन होते हैं, पांच लिखने हैं, ठीक है, लेकिन क्वेश्चन वन नहीं लिखा, लिखा गलत हुआ, कुछ भी हुआ, इसका इंपैक्ट आए के मार्क्स पे नहीं आएगा, तो ये भी एक नेगेटिविटी निकालती है। इधर तक क्लियर हो? हाँ सर, अब यहाँ पे आते हैं। चलो भाई और बहनों, मैं आपको एक सिंपल बात कहना चाहूंगा। मुझे ऐसा लगता है आपको भी पता है कि सर चैप्टर नंबर सिक्स एक ऐसा चैप्टर है ca foundation की जर्नी में, कंपनीज एक्ट, जो हमको पता है इसमें आईएमपी भी अगर मैं आए दूं ना, इंपॉर्टेंट आईएमपी, तो क्लासिफिकेशन ऑफ कंपनी से एक सात मार्क्स का सवाल कंपलसरी पूछा जाता है, कंपलसरी। कभी कभी नसीब अच्छा रहा तो बीस के बीस मार्क्स पूछ लेते हैं, ठीक है। डॉक्ट्रिन मतलब रोज अभी से भी तुम डिसाइड करो ना कि इस पर्टिकुलर चैप्टर को मुझे एकदम भारी से करना है, तो तुम्हारे एग्जाम हॉल में जाने के बाद ये वही चीज है बेटा, इसी को मैंने पहले यहाँ पे लिखा फिर यहाँ पे अच्छे से लिखा। तुम एग्जाम हॉल में जाने के बाद तुम्हारे पहले तीन क्वेश्चन तुमको सॉल्व करने ही पड़ेंगे, मतलब सॉल्व करने के पड़ेंगे मतलब क्वेश्चन टू और थ्री ऑप्ट करो, फिर इन तीनों में से कोई एक छोड़ना, फोर फाइव सिक्स में से, क्योंकि कंपनी कहाँ पे आ रहा है देखो, और ऐसा ही ट्रेंड है, ऐसा ही ट्रेंड है, कंपलसरी में भी आ रहा है, क्वेश्चन टू में भी आ रहा है और क्वेश्चन थ्री में भी आ रहा है, सात सात छह मार्क्स करके।
इतना तुम्हारा परफेक्ट चीज होना चाहिए, फिर कॉन्फिडेंस आएगा। और ये ऐसा सच है क्या सर? बेटा सच है, मजाक नहीं कर रहा हूँ। इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे अगर तुम्हारे सामने डिस्कस कर रहा हूँ तो कोई बच्चा बोलेगा अरे सर ये तुम बोल रहे हो लेकिन ऐसा है क्या? अगर आपने मेरे वन शॉट वीडियो नहीं देखे, बाकी एक से एक बच्चे तो देखे रहे, तो वो देखिए, आपको वहां पे एग्जैक्ट चीजें समझेगी। और मैं बोल रहा हूँ कि कॉन्फिडेंस कैसा है उस पर बात करता हूँ। ये तुमने कर लिया, तुमको जैसे भी लगता है सर अम्मी हमने कर लिया है, ठीक है। तो अब इसके ना पांच mock test paper, five MTP mock test paper, जून का एक पेपर, सितंबर का एक, दो मेन पेपर, ये थोड़ा सॉल्व करके देखो। अच्छा कहाँ पे करे सर? इसका वन शॉट वीडियो बना दिया है, इसमें आपको समझेगा। ये मैं ना इंस्टीट्यूट के क्वेश्चन और इंस्टीट्यूट के सजेस्टेड आंसर ये दोनों दिया है। आपकी पढ़ाई, ये वन शॉट वीडियो मतलब पास्ट एमटीपी के एक कंपाइलेशन है, इसका पीडीएफ भी अपने ऐप पे है, ठीक है, ऐप मैंने बता दिया। वहां पे जाइए और सुकून से एक चैन की सांस लीजिए कि सर मेरा 21 मार्क्स या 20 मार्क्स का विषय डन, मेरे को सर ने बताया वो क्वेश्चन भी समझ रहे, कैसे पढ़ना है, ट्रिक समझ गया। तो अभी एक चैप्टर को मैं ऐसे ऑफिशियली टिक करता हूँ, एक ही यूनिट है। सर पार्टनरशिप भी अच्छा है, लेकिन मैं आपको कहना चाहूंगा बेटा चैप्टर वन, फाइव और सेवन को 26 मार्क के चैप्टर को ना प्लीज इग्नोर मत करना। एक एक यूनिट है, दस दस पंद्रह पंद्रह पेजेस के चैप्टर है। आप वो बच्चे हो जिन्होंने मैथ्स को बहुत सारे बच्चे इलेवन ट्वेल्थ नहीं देखा था, फिर भी उसको लड़ रहे हो, उससे लड़ रहे हो, उस पर कॉन्फिडेंस लाने की पूरी मेहनत कर रहे हो। रात तुम में इतना अगर कैपेसिटी है तो आओ ना जरा इसके पास देखो। अब तुम बोलोगे इस पे सवाल कैसे पूछे जाते हैं, अगेन वन शॉट वीडियो देखो, इस पे भी वन शॉट वीडियो रेडी है, इस पे भी वन शॉट वीडियो रेडी है। मतलब इन तीनों चैप्टर पे मैंने वन शॉट वीडियो, मतलब क्या sir, mock test paper, main paper, institute क्या सवाल पूछ रहे हैं, मतलब तुमको वही चाहिए ना। तुम ऐसे डरो मत कि आम्हाला माहित नाही काय पण विचारून घेता, कुछ भी नहीं पूछते तुमको। एक्चुअल मैं मेरी बात भी नहीं कर रहा हूं, इंस्टीट्यूट की हर एक चीज एनालिसिस तुम्हारे पास से वन शॉट वीडियो अवेलेबल है, अवेलेबल है, अवेलेबल है। देखिए समझिए, ऐप में भी तुमको मिल जाएंगे स्पेशल वीडियो में वन शॉट एक साथ। अब ऐप पे चले जाओ अगर यूट्यूब पे नहीं मिल रहा है, मतलब अभी ढूंढना नहीं है तो। तो सर अगर मैं ये ये थोड़ा अभी मेरा फेलियर तो नहीं होगा सर, अगर मैं ये 26 और 21 को ऐड कर दूं तो 47 मार्क्स अगर मुझे पता है, यहां पे लिख लिख के करना है ना तेरे को, लैंग्वेज का इश्यू बेटा, ये छोटे छोटे इसमें कंप्लीट कर। तो अगर चैप्टर टू से डील करने जाएगा ना लैंग्वेज के लिए हर एक चीज लर्न, तो नहीं होगा। 200 प्लस पेजेस है। देखो अनरियलिस्टिक बोलते ना, ऐसे अनरियलिस्टिक टारगेट मत रखो कि सर हर एक पेज लर्न कर लूंगा और करने के बाद अपने वर्ड में लिखने वाला है, अपने ओन वर्ड में लिखो। इस पे ही मैं एक दो एमटीपी डिस्कस करूंगा, आपके ध्यान में आएगा। कॉन्ट्रैक्ट में आप इजीली गेन कर सकते हो कॉन्फिडेंस इजीली, और मार्क्स मिलते हैं अपने ओन ओन लैंग्वेज में भी मार्क्स मिलते हैं। और कॉन्ट्रैक्ट तो ऐसा है उसको आप कैसे छोड़ सकते हो। देखो ना, क्वेश्चन वन में चैप्टर टू मतलब कॉन्ट्रैक्ट से सात मार्क्स का क्वेश्चन आ रहा है, आपको पेपर में दिखेगा।
फिर क्वेश्चन टू अगर छोड़ा, क्योंकि क्वेश्चन टू में चैप्टर टू से कोई भी सवाल नहीं पूछ रहे कॉन्ट्रैक्ट से, लेकिन आप देखो क्वेश्चन थ्री में छह मार्क्स का सवाल आ रहा है, क्वेश्चन फोर में सात मार्क्स का सवाल आ रहा है, क्वेश्चन फाइव में छह मार्क्स का सवाल आ रहा है, क्वेश्चन सिक्स में छह मार्क्स का सवाल आ रहा है। तो कॉन्ट्रैक्ट तो हर जगह पूछा है, मतलब कोई बच्चा अगर कॉन्ट्रैक्ट छोड़ दे तो वो हर क्वेश्चन में से उसको एक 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 चीज नहीं आएगी। तो कॉन्ट्रैक्ट करना है बेटा, मतलब कंपलसरी में भी है तो कंपलसरी वाले जो जो चैप्टर है वो तो कम करो ही, तो तुमको वहां पे और नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो डरो मत, पहले तो डर निकालो। जब तुम एग्जाम हॉल में हो तो तुमको ये कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि मैं लिखूं वही सही है, मैंने जो पढ़ा है वो डेफिनेटली मेरा लैंग्वेज बेस्ट है, मेरे को कंसेप्ट पता है, मैं यहाँ पे भिड़ जाऊंगा, डन। समझ में आ रहा है राजा? यस और नो? देखो अपने सारे दोस्तों तक पहुंचाना पहुंचाओ, मैं तो अपने लिए रखो, है ना, मत भेजो, लेकिन तुम तो समझो मैं क्या बोल रहा हूँ, तुमको समझ रहा है क्या? डर किस बात का? ये एनालिसिस देखो, चैप्टर टू इधर लड़ेगा तो वो तो करना है, रोज सुबह उठ के एक घंटा भी कर लिया, अभी भी वक्त है ना, आराम से करो, यूनिट वाइज करो। इसके तुम कहोगे सर वो वन शॉट दिया वैसे इस पे करते हो क्या, वो बहुत सारी चीजें बेटा, अब और भी टाइम है, जैसे ट्वेल्थ के लिए भी मैं काम करता हूँ तो आपको मतलब जो एक के स्टूडेंट है उनको बैच में तो रिविजन दे ही दिया है मैम का, ठीक है। मैं एक एक एमटीपी जैसे मेरे से पॉसिबल होगा मैं दूंगा आपको, पूरा एनालिसिस का वन शॉट पीडीएफ मैंने दे दिया है, और कैसे दिया है ये देखो, इस तरीके से पीडीएफ दिया है, मतलब ऐसे नहीं कि सर कुछ भी मुंह पे फेंक के मारा है, नहीं, ये जून का एमटीपी वन है भाई, तो यहाँ पे कौन से क्वेश्चन में question one A, three C, four A, five, six, हर पे कौन से यूनिट से आया है, यहाँ तक मतलब स्टूडेंट के हेल्प से हमने इतना सब कुछ करके रखा है। एमटीपी वन का एनालिसिस, एमटीपी टू का एनालिसिस, उसके क्वेश्चन, उसके नीचे उसके आंसर्स, और ये दिया हुआ है। तो आप स्टार्ट करो तो अपने सेल्फ स्टडी से आप बहुत आगे बढ़ जाओगे। निकल अरे आ जाएगा कॉन्फिडेंस। और ये दिया हुआ मैंने आपको, ऐसे नहीं कि और ये सर मतलब सिर्फ अपना फॉन्ट चेंज किया है, बाकी क्वेश्चन आंसर इंस्टीट्यूट के ही दिए हुए ये रहे चैप्टर टू के। आइए पढ़िए लड़िए सर, क्यों टेंशन ले रहे हो राजा, क्यों टेंशन ले रहे हो, हो जाएगा। और बाकी तो सर फिर क्या करना है, अगर ये हो गया चैप्टर थ्री फोर जितना देखो फोर में तीन यूनिट है बेटा, तीन यूनिट है, तो वो अच्छे से डन करने का पहला और तीसरा यूनिट तो ऐसे हो जाता है इजी इजी, रजिस्ट्रेशन वाला तीसरा पहला, सिर्फ दूसरे यूनिट में चैप्टर काम करना है, उसमें से एक क्वेश्चन आता है, वीडियोस आपको दिए दो बार देखो। चैप्टर फोर का मुझे नहीं लगता ज्यादा टेंशन है, और चैप्टर फोर आप देखो तो कंपलसरी क्वेश्चन में चैप्टर फोर आ रहा है, तो मुझे मैं आपको बोल रहा हूँ बेटा भारत के सारे बच्चों को कि तुम्हारा क्वेश्चन वन भी सही होने वाला है। Sir last but but not the least, बहुत इंपॉर्टेंट बेटा बात बता रहा हूँ, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है सर। अभी ना हमको ऐसे लगता है बहुत बार कि जब तुम्हारी बातें सुन रहे हैं यूट्यूब पे, तो ca foundation भाई इंडिया लेवल का प्रोफेशनल कोर्स अपना ही है, ठीक है ना, दुनिया लेवल में इसके चर्चे है, तो पूरे भारत में बहुत सारे अच्छे अच्छे टीचर्स है जो बता रहे हैं। लेकिन जब टीचर बताते हैं ना सर, हमको समझ में आता है, अच्छा लगता है। जैसे टीचर का वीडियो बंद किया, घबराहट शुरू हो जाती है, ऐसे लगता है हमको याद क्यों नहीं आ रहा। बेटा वही तो ट्रैप है।
बहुत बड़ा। तुम जब वन शॉट देख रहे हो रिवीजन, मैंने हमेशा कहता हूँ कि ca foundation या सीए एग्जाम, ये पूरा गेम है सेल्फ स्टडी। सेल्फ स्टडी मतलब क्या, ये इट्स ऑल अबाउट ना मेडिटेशन, संन्यास, प्रैक्टिस, अपने आप को वक्त दो, सब्जेक्ट को वक्त दो, क्योंकि आप चार्टर्ड अकाउंटेंट बनोगे तो आपको क्लाइंट को गाइड करना है, किसी और से नहीं पूछना है। हाँ, आप मेरा वीडियो देख रहे हैं, मेरा अनुभव मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, मैंने सिखाया, टीचर सिखाते ठीक है, लेकिन ये जो क्रूशियल टाइम है बेटा, ये जो मैंने अभी किया उस तरीके से आपके पास एक स्ट्रक्चर होना चाहिए, क्या ऐसे होगा, मैं चैप्टर उठाऊंगा, मैं, मैं खुद पढ़ूंगा, टीचर ने पढ़ा वन शॉट देखा ठीक है, लेकिन मॉड्यूल मुझे पढ़ना पड़ेगा, मुझे थोड़ा यहाँ पे ट्रेस देना पड़ेगा और मुझे आत्मनिर्भर बनना पड़ेगा सर, है ना, इंडिपेंडेंट बनना पड़ेगा कि अब मुझे, और उस कॉन्फिडेंस के साथ एग्जाम हॉल में जाना पड़ेगा। तो प्लीज अगर आप वन शॉट देख रहे हो, बोल रहे हो पढ़ाई होगी नहीं राजा, देखिए बीस टक्के जो बच्चे पास हो रहे हैं ना, वो सौ टक्का बच्चा वन शॉट देख रहा, पास बीस टक्के हो रहे हैं। क्यों? क्योंकि बीस टक्के मेहनत करके खुद सेल्फ स्टडी कर रहे हैं। राइटिंग प्रैक्टिस सबकी नहीं होगी, तुमको एक घंटा राइटिंग प्रैक्टिस के वो जंजाल से हटो यार, तुमको लगता है मेरे को लिख के देखना है तो कर लो, बाकी जिंदगी के जितना भी आपका एज है आपने बहुत राइटिंग प्रैक्टिस किया है, बिल्कुल वो इसमें फंसो मत, ठीक है। अकाउंट्स का हमको प्रैक्टिस करना पड़ेगा, क्योंकि उससे हमारा मतलब वो एक फाइनल अकाउंट जैसा है कि जितना हम प्रैक्टिस करेंगे तो चीजें दिमाग में वो मैपिंग होता है। थियरी में क्या, थियरी में लैंग्वेज को इंप्रूव करना है भाई तो ठीक है, एक दो क्वेश्चन कर, पूरा पूरा चैप्टर मॉड्यूल देख देख के लिख रहा है, दस दस घंटे वेस्ट कर रहा है, उससे तो भाई अच्छे से समझ में समझ जाता। तो बाकी ये सारी चीजों से निकलना है बेटा। मैं आपको कह रहा हूँ कि आने वाला वक्त आपके लिए बहुत सही है, है ना। सोगा भी आपके लिए, मतलब मैं इस पे जो मैंने वन शॉट बनाया पहले, जितना मेरे से हुआ बेटा मैंने आपको दे दिया है, आगे जितना होगा वो भी करूंगा, लेकिन ये वन शॉट देखिए, समझिए, पास्ट एग्जाम को करना, एग्जाम क्वेश्चंस को करना, पढ़ना बहुत जरूरी है। इससे आपको एक अलग लेवल का कॉन्फिडेंस आएगा। मॉक टेस्ट पेपर कीजिए, डरिए मत। अच्छा, आपको मॉक टेस्ट में नहीं जाना, डर लग रहा है जिस भी अटेम्प्ट का होगा ठीक है, लेकिन वो होने के बाद वो पेपर लीजिए, समझिए, उससे आपको एक ओवरव्यू आता है कि एग्जाम में क्या पूछा जाने वाला है। भारत के सारे बच्चों को बेटा, ये वीडियो अगर आप जहां से भी देख रहे हो, जैसे भी देख रहे हो, ऐप पे तो आ जाइए पहले। अगर आप एक एक के स्टूडेंट ऑलरेडी हो, वहां पे क्विज जो सेक्शन हम अपडेट करेंगे धीरे धीरे वो सॉल्व करना शुरू करो। लॉ इस सब्जेक्ट का नेगेटिव मार्किंग न होने की वजह से सबसे बड़ा फायदा है कि पूरा पेपर लिख के आना है ना। और जहां पे वो लैंग्वेज का प्रेशर आता है कि सीए के हिसाब से सोचो, जब तुम्हारे हाथ में कुछ भी ना रहे ना, बीकॉम लेवल से पेपर लिखो, मैं बोल रहा हूँ, और ये, ये मैं ऑन रिकॉर्ड बोल रहा हूँ, बहुत ज्यादा स्ट्रेस से क्या होता है ना, हमारी बनी बनाई लैंग्वेज भी खराब हो जाती है। तो आप जैसे हो, जैसे आपने समझा है, बीकॉम मतलब मेरा कहना है कि आप अपने हिसाब से लिखो। बहुत लोगों का मत सुनो बेटा, देखो फेल तो प्रेशर में भी होने वाले हैं, तो क्यों एग्जाम हॉल में जाके प्रेशराइज होना है, क्यों ब्लैंक होना है? अपन ही ऑथर है, अपन ही भगवान है। इस हिसाब से लिखना चालू करो और अपने आप पे भरोसा रखो, रिजल्ट देखो बदलेगा और तुम पास जरूर होगे और सत्तर अस्सी से ज्यादा मार्क्स आएंगे, ठीक है। बाकी जो बच्चों को लगता है कि सर हमको अभी जिनको मैंने बैकअप दिया है, जो AKCA के स्टूडेंट है, हमने मॉड्यूल की एक एक लाइन कवर की, तो कंसेप्ट का आपको लैंग्वेज का कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। जो भी बैच लेना चाहता है वो ले सकता है, ऐप पे अवेलेबल है। आप पढ़ो यार, अपने हिसाब से करो, मेन चैप्टर को कवर कर लो वहां से, तो भी चल जाएगा, ठीक है। तो यहीं पे मैं रुकता हूँ बेटा, टेंशन मत लो, पढ़ाई करो और आप आराम से अच्छा स्कोर करोगे। Thank you so much, bye, take care, जय हिंद।